वेलकम अगें हम पढ़ रहे थे क्लास एड सिविक्स लास्ट क्लास में हमने चैप्टर नम्बर एड को कंप्लीट किया था आज हम उसी चैप्टर के कुछ कोशर आंसर देखेंगे तो आए क्लास टार्ट करते हैं चलो कोशर नम्बर फर्स्ट है डैस रडोस राइट्स विच यहां पर आप इसको एक साथ तो यहां पर आंसर आएगा क्या फंडामेंटल राइट्स by द्धिन द्री गेंडिक कर दूलोन आदिवन लाइबिक हा नहीं है कि अ वह उंडिकषण कि मालन मृ10 how can you work on dash in factories and craig daddy wages on daily wages in factories there are specific test and test for the marginalized in other countries पॉलिशी पॉलिशी जेखो रतनम फाइल एकेस इन लॉकाल फॉलिशी स्टेशन अंडर देखो यह आपको कॉशन का अंसर नहीं पता होगा इसका आंसर होगा अस्टाइब कास्ट एंड शेडियू ट्राइब प्रिविंशन आफ एट्रोसिटीज एक यह आइए सब्सक्राइब नाइटीन एटीन नाइटीन नाइटीन नहीं ठीक है तो यहां पर वह आ जाएगा दर सब्सक्राइब कास्ट अशीज एंड देश्टीज प्रिवेंशन आफ एट्रोसिटी एक नाइटीन एटीन ना साय दिए चलो नेक्स्ट है मैनुवल स्क्रेंजर्स आर एक्पोस्ट तो डैस कंदिशन आफ और एंड फेस्ट सीरियस हैजार्ड्स किसका तरन है क्या बता है बटा सब्सक्राइब यह नहीं आया इनिया मैनुवल स्क्रेंजर्स आर एक्सपोस्टू डैस कंदिशन और फे वर्क एंड फेस्ट सीरियस हैजार्ड्स तो आप इसका आप आंसले सकते हूं जÓ अपने आंसर की में वो तो परॉंग ऑंसर है कि सिर्इच लग सकते हो जो वेटर मिनट्न कंदिशन कि अपनधी कंदिशन तो आपने अधिकर पांदी कंदिशन में वो वर्क करते हैं इसलियो स्टेस्स अपनीMatधिया है इसी शेक्न में इस मैनली डन बाइड आप डाइस वोमें एंड यंग गर्स अधिए नहीं ने यह वर्ड सोते हैं ना एक्षवल में इन वर्ड के पीछे बहुत बड़ा मीनिंग होता है और कल के चेप्टर में यही डिसकस किया गया था कि किस वर्ड को आप यूज करेंगे तो उससे सामने व सकती ठीक है तो आपको यह जो कुछ वर्ड होते ना इनको बड़ा सोच समझ की उसकरना होता है आपको पता लगेगा है तो आपके क्लास के बच्चों को वो जो कल जो मैंने बताया न वह वाला चेप्टर आप जरूर उनको रिकमेंट करना बहुत सारी बता तो रहो ना सोस के लिए वो चेप्टर जो है साइध कहीना कहीं उनको थोड़ी हेल्प करेगा यह समझने में कि उनकी जो सोच वो कैसी है चलो नेक्स कोशन गावर्मेंट प्रोवर्ड फॉर फ्री और डैस होस्टल्स फॉर स्टुदेंस अब्दालित अधिवासित कम्यूनिटीज यहां प थोड़ा पैसा गौवर्मेंट पे करती है उनके बिहाब पे नैस्ट देखो सेक्शन नमब भी इसमें ट्रू और फोल्स है और से नमब फॉस्ट जनरली आधिवासिस लिविल फोरेस्ट और माउंटेंस एरिया त्रू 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 स्टेटमेंटर फंडामेंटल राइट फीजिय कि थी नी फ Bennett नैस एरिविए एंटिच catches कि ल्का टू सवी पोल्स पोल्स दिया उजिकर कुझ जिए ऐस संधेले कि लिए पौल्स मेंटल फॉस ए मन reporting odds देखो यह पोल्स विया था कुझ धुलक्शों чем यह था? तू। यह फित्वार थांटलिक सा फेया, सके फोल्स Fundamental Rights are not available equally to all people. सर्फ में रिटर्न है. Fundamental Rights are not available equally to all people. False. Dalit had to work for powerful caste to earn their livelihood. True. True. Pratnam with the support of other Dalit families assisted the powerful caste. True. सर्ट्रू, T-R-U-E. नहीं, यह false है. कैसे false है, देखो? Pratnam with the support of other Dalit families assisted the powerful caste. यह true है. False नहीं है, यह true है. सर्ट्रू, T-R-U-E. Next, देखो. Manual squingers. Answer की में correct कर लो, यह true है वो. False के जगे true कर लो. Question number eight. Manual squingers. Manual squingers. Manual squingers. सर्ट्रू, T-R-U-E. True, आपने बताया, तो true मैंने लगा दिया ना. नहीं, सर्ट पहले आपने false लगा दिया ना. यह true है बेटा. यह true है बेटा. यह actual better truth है अपनी country का यह untouchability अपने country में अभी भी exist करती है. Next, the reservation policy of the government is meant only for the Dalits. Dalits. Sir, true. Only for Dalits. Sir, only for Dalits. क्यों होगा? No sir, false. क्यों हो तो उसके लिए. Schedule cast, schedule tribes, इनके लिए भी होता है. OBCs के लिए भी तो होता है? Yes sir, OBCs. Next, the manual squingers. Get low wages for the work they perform. Sir, true. यह true है. The Supreme Court of Indian could not do anything to ban the practice of manual squenching. Sir, false. यह false है? यह लिए. देखो, section number C, इसमें आपको match करना है. Untouchability. Untouchability. Not touchable. Not touchability. Not touchability. Sir, temples. Not touchability. No, no. यह आजाएगा not touchability. Sir, not touchability. Priest. Temple. Temple. Occupation. Work to earn. Work to earn money. Confront. Face to face. Face to face. Face to face. Manual squenching. At last. Squenching by hand. Very good. Very good. Next, the case में. जेखो, कुछ acts हैं. उनके बारे में यहां पर discussion किया गया है. जेखो, सबसे पहले. The employment of manual squenching and construction of dry latrines prohibition act. यह आया था कब? यह 93 में आया था. एक्ट. ठीक है? That's a 5. That's a 5. करमचारी अंदोलन. फाइल. P.I.L. और यह इंसिदेंट का गुए था. यह इंसिदेंट एक्टॉल में गुए था. 2003 में. The scheduled tribes and other traditional forest dwellers. 2006. यह जो एक्टॉल में एक्ट आया था. 2006 में. It reserves seeds in education and government employment for Dalit and Alivasis. Reservation policies. इसको बोस्ते reservation policies. और रतनम क्या थे? Dalit. ठीक है? Dalit. चलो. Section D. Multiple choice type question. Question number first. Which article of constitution states that intercibility has been abolished? नहीं. खुदी read नहीं करेंगे. आपको सिर्पाहां से बताना है. तो answer बताओ इसा किसका चाहता है. Article number 17. Article number 17. Article number 17 untouchability को abolish करने के लिए guide करता है. अगर अगर उसको फेत ही नहीं है तो आप उसको किसी रिच्वल के लिए फोर्स नहीं कर सकते. नेक्स देखो. सीके जानू इस. यह कौन थे? तो यह जो थे यह एक अक्टिविस्ट थे और इन्होंने आदिवासीज और दलित्स के लिए बहुत सारा एक्ट्वल में काम किया था. बनकों किया थारों सब्सक्राइट राच्ग suffrage टेम करा कैंअ ने तो में किया था यह टाए ये आभी लांस्ट में बताया में नींटन AI टन किकंडना थे रामाट सारम किर्वेस्बी सिंद्स बीसट मि-स ना-स मन दो दिल्दान ख। next is yes sir postage number six the forest, forest or tribal people living in their aboriginal state their lifestyle are known as अर्दिवासीब लिख रखा है आपको पता है जब सीजोगा इस प्रेंट हो सकता है ना गल्तिया इंसंसे ओती है next therefore what term means to exclude or banish an individual or a group इसको बोलते हैं ओस्टेसाइज ठीक है किसी को एक्स्टूड कर देना बाहर कर देना नेक्स देखू देखू द पर सन और ए ग्रूप यह जो चीजे है यह एक्चुल में जब स्टार्ट हुआ था तो इसके इंपोर्टेंट ट्रम्स में यह दोनों ही जो टर्म है उंको इसको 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 करेक्ट कर लो है आपने सही बोला है मैं तो यहां पर करेक्शन के लिए बोल रहा हूँ नख्यू इए निख्यू अर्टिकल ऑंट इसको है बोला है ता हूँ इसको अर्टिकल ऑंटिकल ऑंटिकल 17. आर्टिकल 17. व्च एिस इंपृतंट और आदिवसी इस है? एक्ट नाइट नाइक्ट ओफ नाइट एक्ट वॉट द्वोएम ओन अंटेचेबिटी पॉइटेश सोई सोराबाई पॉइटेश सोराबाई उन्होंने इसके उपपर पॉइम्स लिखे थी वोज बीडाइक आस्ट यह एक वीवर थे बुनकर जिसको बोलते हैं विच टाइप और पॉइम्स कबीर प्रॉट अधर Țनर के इन्होंने जो बागती ट्रेडिशन जो था मतलब की कैसे आप पूजा करते हैं कैसे आ बहगाण को रिज्ञाते हैं राजी करते तो उस tradition के उपर इनके जो पॉयम जो थे अक्सर उनकी इसी बेस पर होते थे कि आप जो है किस तरह से अपने आपको समर्फित कर सकते हैं अपने गोड के प्रती ठीक है तो इसको गोलते हैं भक्ति tradition तो यहां पर अपने चैप्टर जो है चैप्टर नम्बर एट कंप्लीट होता है कल हम इसका चैप्टर नम्बर 9 जो है इसको इसको खंप्लीट करेंगे इसके साथ इपनी civics की subject कंप्लीट हो जाएगी